जय हिंद एवरीवन, मैं रूबी ठाकुर स्वागत करती हूं आप सबका SSBCrackExams channel पर। तो आज मैं आई हूं एक और करंट अपडेट टॉपिक लेके आप लोगों के सामने, जो कि ताल्लुक रखता है अमेरिका से। तो चलिए आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि जो Joe Biden है, जो कि राष्ट्रपति है हमारे अमेरिका के, अ, उनका impeachment प्रोसीजर स्टार्ट होने की बात हो रही है। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे सारा का सारा मामला कि क्या एलिगेशंस है, क्या एविडेंसेस है और ये पूरा केस है किस चीज के साथ। तो चलिए बढ़ते हैं आगे हमारी वीडियो में। तो ये जो पूरी की पूरी न्यूज है ये है हमारे President Joe Biden, जो कि है यूएस के राष्ट्रपति, उनके रिलेटेड। तो उनके अगेंस्ट जो रिपब्लिकन्स है, जो Joe Biden है वो डेमोक्रेट पार्टी से, अ, लिंक रखते हैं, तो जो रिपब्लिकन्स है जो कि दूसरी पार्टी है, उन्होंने बात की है, अ, एक impeachment inquiry की इनके अगेंस्ट, और इसकी जो पुष्टि की है वो जो स्पीकर हैं हमारे वहां के हाउस के, that is the Kevin McCarthy, उन्होंने भी कहा है कि, अ, allegations of abuse of power, जो अपनी पावर को गलत उन्होंने इस्तेमाल किया जब वो वाइस प्रेसिडेंट थे, तो यस ये पर्टिकुलर impeachment का प्रोसीजर स्टार्ट किया जाएगा। तो ये जो बात है ये स्टार्ट की गई जो रिपब्लिकन पार्टी से ट्रंप है, जिनको आप सब जानते हैं। तो अब जो 2024 के इलेक्शंस होने वाले हैं उसमें ट्रंप भी भाग लेने वाले हैं। तो ये पूरा का पूरा जो सारा का सारा केस स्टार्ट हुआ उसका जो इनिशिएशन दिया वो दिया था ट्रंप ने ही। ये रिपब्लिकन पार्टी से ताल्लुक रखते हैं। इवन इनके सा-, इनके साथ भी इनके अगेंस्ट दो बार impeachment प्रोसीजर स्टार्ट किया जा चुका है। तो जानते हैं आगे की पूरी की पूरी बात है क्या। पहले सबसे पहले impeachment inquiry होती क्या है, आप लोग अगर जानते होंगे तो प्रेसिडेंट के साथ हम एक वर्ड यूज करते हैं that is called impeachment, जो कि भारत में भी हम यूज करते हैं, that is the impeachment of the president. तो बेसिकली जब भी अगर कोई मिसकंडक्ट हुआ हो या कोई एलिगेशंस हो या कोई माल प्रैक्टिस हुई हो तो पावर का यूज करते हुए, तो उस पर्टिकुलर टाइम पे उस ऑफिस से पर्टिकुलर प्रेसिडेंट को हटाने के लिए हम impeachment प्रोसीजर स्टार्ट करते हैं, जिसमें हमें दोनों हाउसेस की जरूरत होती है। जो अपर हाउस है, जैसे वहां पे अगर यूएस के केस में देखा जाए तो सेनेट, उनको टू बाय थर्ड मेजोरिटी से पर्टिकुलरली उस रेजोल्यूशन को पास करना होता है, और जो हाउस है, जो नॉर्मल कॉमन हाउस है, उसमें वो सिंपल मेजोरिटी से ही इस पर्टिकुलर रेजोल्यूशन को पास करना होता है। तो बेसिकली जब भी अगर impeachment की बात चले तो दोनों हाउसेस की ये पर्टिकुलर मेजोरिटीज, एक की सिंपल मेजोरिटी और एक की two by third majority complete करना आवश्यक है। तो अब देखते हैं कि बेसिकली एलिगेशंस क्या है। तो अगर पूरा केस हम देखें तो कोई डायरेक्ट एलिगेशन Joe Biden के ऊपर नहीं है, बट उनके ऊपर बात यह है कि Joe Biden जब वो वाइस प्रेसिडेंट थे यूएस के, जब बराक ओबामा वहां के राष्ट्रपति थे, तो उस पर्टिकुलर टाइम पे अपनी पावर का मिसयूज करते हुए अपने बेटे जिनका नाम है Hunter Biden, उनके बिजनेस में उन्होंने सहयोग कराया, प्लस अपनी पावर का मिसयूज करते हुए उसी पर्टिकुलर बिजनेस जो कि उनके बेटे के नाम से चल रहा था, वहां से उन्होंने काफी अच्छा खासा प्रॉफिट भी कमाया है। तो इसके ऊपर बहुत सारे बातें चल रही हैं, इवन कुछ एविडेंसेस भी आए हैं, कुछ एलिगेशंस भी आई हैं, तो कंट्रीज के नाम भी आए हैं कि कैसे उन्होंने अपनी पावर को मिसयूज करते हुए फॉरेन कंट्रीज के साथ अपने बेटे के बिजनेस में उन्होंने फायदा कराया। बेसिकली पूरा का पूरा जो है that was related to the misuse of the power while he was a vice president of USA. Next is अगला जो एलिगेशन है जो एक डायरेक्ट फिगर सामने आई है हमारे, that was कि 20 डॉलर मिलियन पेमेंट हमें जो बेसिकली बाइडन फैमिली को पूरी की पूरी कहां कहां से आई है, that is the China, Kazakhstan, Ukraine, Russia and Romania. This is particularly mentioned कि इन पर्टिकुलर कंट्रीज से बाइडन फैमिली को पैसा आया एंड जो अमाउंट बोला गया that is a very huge amount, that is dollar twenty million in payments. तो ये था दूसरा एलिगेशन उनके ऊपर। तीसरा जो था दैट इज रिलेटेड टू कि जब Hunter Biden के ऊपर टैक्सेस को रिलेटेड जब पर्टिकुलरली इंक्वायरी चली थी उस टाइम पे जस्टिस डिपार्टमेंट जो है यूएस का उन्होंने भी उसी को सपोर्ट किया। हालांकि जो वहां के US special counsel David Weiss है उन्होंने इसका बिल्कुल इनकार कर दिया है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, बट यस एलिगेशन का ये भी पार्ट लगा है कि इवन जस्टिस डिपार्टमेंट में से भी लोग मिले हुए थे Hunter Biden के साथ, ताकि उनके जो टैक्सेस वाला जो उनका प्रो पूरा का पूरा स्टार्ट किया गया था उसमें उनको कुछ भी ना किया जाए। सो, ये थे हमारे एलिगेशंस। बेसिकली अगर हम एक आइडिया लगाया जाए तो सारा का सारा एलिगेशन है कि उन्होंने अपनी पावर का मिसयूज किया, अपने बेटे के बिजनेस को फॉरेन उस पे सपोर्ट किया, प्लस उन्होंने खुद अपने लिए और अपनी बाकी फैमिली के लिए वहां से प्रॉफिट्स भी लिए हैं। नाउ वहां से लेकिन दूसरी तरफ से कुछ एविडेंसेस भी आए हैं और एविडेंसेस में कहना है, सबसे पहला जो एविडेंस आया है एक यूक्रेनियन कंपनी है दैट इज द बोरिस्मा। एक एलिगेशन का पार्ट ये भी था कि इस पर्टिकुलर कंपनी के एक फॉर्मेट में लिखा गया था कि पांच मिलियन जो है हम दोनों एक बाइडन को देंगे एंड पांच मिलियन दूसरे बाइडन, मींस Hunter Biden और Joe Biden. हालांकि जो इनके हेड है इस पर्टिकुलर कंपनी के जो हेड है, ये जो यूक्रेनियन कंपनी है इसके हेड माइकोला जोल्किस ने मना कर दिया है कि हमारा इवन जो ये बेसिकली जो Hunter Biden है ये इनके डायरेक्टर्स का एक बोर्ड है उसका पार्ट थे, बट इन्होंने मना कर दिया है कि जो Joe Biden है, जो एल्डर बाइडन है, उनका हमारे साथ कोई लेना देना नहीं है, हमारा उनके साथ कोई भी लेन देन या बिजनेस पर्सपेक्टिव पे हमारा उनके साथ कोई भी बात नहीं है। तो हालांकि एक एविडेंस ये आया है क्योंकि खुद एक लीडर कंपनी का जो हेड है उन्होंने इस चीज को मना कर दिया है, तो you never know. Next है एक और जो एक बिजनेस एसोसिएट है हमारे Hunter Biden के, दैट इज द आर्कर, इनका नाम है आर्कर। तो इन्होंने बोला है कि यस uh, जो Joe Biden है वो बहुत बार इंटरनेशनल कॉल्स पे या हंटर बहुत बार कॉल्स अरेंज करते थे, बट वो कॉल्स कभी भी बिजनेस डीलिंग्स के रिलेटेड नहीं थी। सो यस इन्होंने ये भी बात कही है कि हाँ कॉल्स होती थी, फॉरेन ऑफिशियल्स के साथ भी कॉल है, बट वो कभी भी business dealings के रिलेटेड नहीं है। तो ये उन्होंने सीधा बोला है कि जो एल्डर बाइडन, जो कि हमारे जो बाइडन है, वो पर्टिकुलरली कहीं पे भी गलत नहीं है, उनका कहीं पे भी पूरे के पूरे सिस्टम में कोई भी लेना देना नहीं है। जो हंटर बाइडन के ऊपर केसेस हैं, जो बात है वो एक अलग चीज है, लेकिन उसमें जो बाइडन का कोई भी हाथ नहीं है। ये आए हैं दो एविडेंसेस उनकी तरफ से, लेकिन इसके ऊपर डेमोक्रेट पार्टी का खुद का कहना ये है कि बिल्कुल ये जो प्रोब्स हैं ये सारे के सारे बेसलेस है एंड बेसिकली ये डिस्ट्रैक्शन है जो खुद ट्रंप पे, जो कि रिपब्लिकन पार्टी से कंटेस्ट करेंगे, उनके ऊपर जो एलिगेशंस लगे वहां से डिस्ट्रैक्शन करके, वहां से डिस्ट्रैक्ट करके वो सारा का सारा ध्यान कहां दे रहे हैं, जो बाइडन के ऊपर। सो, ये डेमोक्रेट पार्टी का कहना है कि एक्सट्रीम पॉलिटिक्स चल रही है and the things it is all because ताकि जो बाइडन की जो पर्टिकुलर इमेज है उसको डिटेरेट किया जाए। हालांकि लास्ट में कुछ भी नहीं निकलेगा इसमें बिकॉज उनका कोई भी लेना देना इस पर्टिकुलर केस से बिल्कुल भी नहीं है। सो, लेकिन देखा जाए तो ये अफेक्ट कैसे करेगा, तो बात ये है कि 2024 में प्रेसिडेंट के इलेक्शंस होने वाले हैं एंड ये जो हमारे जो बाइडन है वो भी पर्टिकुलरली री इलेक्शन इस दौड़ में शामिल होंगे और वहां से ट्रंप भी इस ही इलेक्शन का भाग बनने वाले हैं। तो उनका कहना ये है कि अगर जैसे ये पर्टिकुलर impeachment inquiry चलती है, ये बात चलती है, तो जो बाइडन चाहे कितने भी अच्छा कैंपेनिंग कर ले, कितने भी अच्छे वादे कर ले अपने अगले इलेक्शन के लिए, लेकिन वो मीडिया का इतना ज्यादा रोल होगा कि पूरा का पूरा ध्यान कहाँ जाएगा उनके नेगेटिव इफेक्ट्स में उस पर्टिकुलर इंक्वायरी की तरफ। तो जो बेसिकली वो आज कैंपेन करेंगे वो उस पर कोई भी ध्यान नहीं देगा, सबका ध्यान इसी पे होगा कि हाँ इंक्वायरी का क्या हुआ, क्या उनके जो बाइडन का रोल है या नहीं है, या जो बाइडन का क्या रोल रहा होगा। लेकिन जो वो आज अपनी कैंपेनिंग के लिए जो 2024 के इलेक्शन के लिए वो भाग करेंगे या जो वो प्रोमिसेस या कुछ भी वो बात करेंगे उसके ऊपर कोई ध्यान नहीं देगा। एंड बेसिकली इससे अगर सबसे बड़ा फायदा होगा that is for the Republican Party and वो क्या है, ट्रंप के लिए ही ये सारा का सारा फायदेमंद आ जाएगा। तो देखा जाए तो बेसिकली इसमें सारा का सारा रोल देखा जाए पूरा, अगर हम वीडियो को कंक्लूड करें तो ये हंटर बाइडन का अभी तक हम देख रहे हैं कि हंटर बाइडन के ही बिजनेस के बारे में बात हुई है। तो ये जो impeachment inquiry हो रही है ये हो रही है किस चीज के रिलेटेड कि जब ये वाइस प्रेसिडेंट थे उस टाइम पे उन्होंने अपने बेटे के बिजनेस में जो भी सारा प्रॉफिट उनको कराया है। इन केस अगर ये सही साबित नहीं होता है और जो बाइडन बिल्कुल क्लीन चिट निकलते हैं तो जो उनका 2024 का इलेक्शन का भी जो टाइम चल रहा होगा ऑफ कोर्स उसको ये गलत अफेक्ट कर जाएगा, बिकॉज अभी तक हमारे पास कोई भी ऐसा पुख्ता सबूत नहीं है जिससे हम ये बोल सकें कि नहीं जो बाइडन ने एक्यूरेटली ये किया ही है। बिकॉज अगर हम एविडेंसेस देखें जिन कंपनीज की बात की गई है तो उन कंपनीज के हेड ने खुद ही मना कर दिया है कि जो बाइडन का हमारे साथ ऐसा कोई भी रोल नहीं है। So that is all for the this particular video. तो जानेंगे बाद में अब जब impeachment प्रोसीजर में क्या होता है क्या नहीं होगा, बिकॉज ये भी दो स्टेप से निकलेगा, पहले एक हाउस करेगा उसके बाद सेनेट को भी अप्रूव करना पड़ेगा, तो वो तो जब पता लगेगा then we will come for you with again.
तो हम फिर से बात करेंगे इस चीज के ऊपर। So that's all for the day. अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा SSB interview online courses। तो हम तैयारी कराते हैं, SSBCrackExams तैयारी कराता है आपको ऑनलाइन इंटरव्यू में। एंड इसके जो बैचेस हैं हमारे हर महीने बैठते हैं, तो प्लीज ज्वाइन कीजिए। प्लस कुछ courses CDS, AFCAT, MNS, territorial army, इन सब के हमारे कोर्सेज हैं जो आपको तैयारी कराते हैं पूरा का पूरा एग्जाम सिलेबस, और जो बहुत ही ज्यादा अफोर्डेबल रेट्स में। अगर आप रेट्स देखेंगे all starting from 3000 to 6-7,000, तो इसके अंदर आपको पूरे के पूरे कोर्सेज मिलेंगे जो कि बहुत अफोर्डेबल है। एंड जब भी आप किसी कोर्स को एनरोल करें, आप ये कूपन कोड जो कि है वॉरियर 10 ये लगाना ना भूलें। जैसे आप इस कोड को यूज करेंगे आपको मिलेगा 10% का डिस्काउंट उस पर्टिकुलर कोर्स में। सो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करिए, एनरोल करिए। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।